हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आप सभी के सामने फिर से हाजिर हूं लेकर यहाँ पे bitcoin की सारी की सारी ताज़ा अपडेट। आज भी दोस्तों हम लोग करेंगे टेक्निकल एनालिसिस को, साथ ही आप पे देखने वाले हैं ढेर सारी cryptocurrency को जो कि आप लोगों के लिए यहाँ पे काम की हो सकती है। तो वीडियो को शुरू से पूरा जरूर देखिएगा। बाकी दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि दोस्तों अगर अभी तक आपने टेक्निकल एनालिसिस के कोर्स में एनरोल नहीं कराया जिसके ऊपर चल रहा है यहाँ पे होली ऑफर, तो आप इसके अंदर एनरोल कर सकते हैं और इस कोर्स को सीखने के बाद आप क्रिप्टो में, फॉरेक्स में, कमोडिटी में, स्टॉक में, इन सभी फाइनेंशियल मार्केट के अंदर इजी तरीके से ट्रेड यहाँ पे कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे सिग्नल ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर कोर्स के अंदर एनरोल करना चाहते हैं तो इसकी अधिक जानकारी आप डायरेक्टली मुझसे ले सकते हैं मेरी इस mail ID pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे इस Telegram ID at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ bitcoin के चार्ट के ऊपर। यह है दोस्तों bitcoin bitmex चार्ट जो कि हम हमेशा से लेते हैं। एंड जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि कहीं ना कहीं जो bitcoin है वो बुलिश मोमेंटम्स क्रिएट कर रहा है और जैसे ही मार्केट आपका 53,700 के आसपास ब्रेक करता है तो मार्केट वापस से शूट अप करेगा और कोशिश करेगा अपने हाई जो कि $57,000 इसको टेस्ट करने की। तो फिलहाल में जो मार्केट है वो ऊपर की तरफ आ गया है और अब जैसे ही ये मार्केट स्टेबल होता है अराउंड 53,700 टू 53,600 या फिर आप कह सकते हैं इस वाले बॉक्स के अंदर, तो यहाँ से जो मार्केट का मोमेंटम होगा वो वापस से अप तरफ का होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको एक शोल्डर, एक हेड और एक दोबारा से एक और शोल्डर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जिसके अकॉर्डिंग आप इसको as a head and shoulder यहाँ पे ट्रीट कर सकते हैं। और इसी हेड एंड शोल्डर के अकॉर्डिंग अगर आप इसकी हाइट की बात करेंगे इसके ब्रेकआउट के बाद से, तो करीबन करीबन इसकी हाइट $61,000 एक शॉर्ट टर्म के टाइम फ्रेम में जा सकती है। और ये बुलिश इसलिए भी है क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप प्राइसेस को देखें तो प्राइसेस यहाँ पर एक तरीके से फ्लैग बना रहे हैं। अगर इस वाली लाइन को मैं यहाँ पे यूज़ करूँ तो कहीं ना कहीं हमें एक बुल फ्लैग की तरह देखने को मिलेगा, जिसके अगर ऊपर के ब्रेकआउट से बात करें तो हाईएस्ट पॉइंट 76,000 का मार्केट यहाँ पे ऑब्जर्व करा रहा है। और अगर हम बॉटम से भी बात करते हैं तो यहाँ पे लगभग लगभग $70,000 तक का प्राइस हमें देखने को यहाँ पे मिल सकता है। बट स्टिल यही चीज़ कहूँगा कि अभी मार्केट को पहले इस लेवल के ऊपर होल्ड करना ज़रूरी है। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर होल्ड करता है देन ही ये पॉसिबल चांसेस यहाँ पे बन सकते हैं, क्योंकि अगर वापस से प्राइस किसी भी कंडीशन में इस लेवल के नीचे आ जाता है और ये लेवल रेजिस्टेंस की तरह काम करता है देन प्राइजेस कहीं ना कहीं फिर 48,000 या 47,000 तक ड्रॉप यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी मैंने सुबह एक वीडियो बनाया था एक्सपायरी के ऊपर, वो आपने नहीं देखा तो जाके देखो, उसमें आपको समझ आएगा कि अभी जो एक्सपायरीज हो रही थी bitcoin की उसके बाद से कहीं ना कहीं जो bitcoin है वो एक नए फॉर्म फैक्टर की तरफ किस तरह यहाँ पे जाता है और बाकी और भी चीज़ें उसमें इंक्लूड करी हैं। तो ये है पूरा bitcoin का अभी का स्टेटस। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने ई एम ए रिबन की, तो ये यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहा है, जिसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि प्राइसेस यहाँ से बाउंस करें और करीबन करीबन 55,000 400 के ऊपर क्लोजिंग यहाँ पे दे सकें, क्योंकि अगर ये क्लोजिंग नहीं मिलती है, जैसे मैंने आपको बताया कि प्रॉबेबली चांसेस है कि मार्केट यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर बना सकता है जिसकी नेकलाइन जो है वो एक्जैक्टली उसी पॉइंट पे आ रही है जहाँ पे कि हमें ब्रेकआउट यहाँ पे चाहिए होगा। इंडिकेटर्स की बात करें तो इंडिकेटर डेफिनेटली बुलिश हमें देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि यहाँ से अच्छा खासा बाइंग वॉल्यूम देखने को मिला है। और आरएसआई में भी कल मैंने आपसे बात करी थी कि कहीं ना कहीं अगर बात करें तो ये लाइन अगर टूटती है तो आर एस I sixty के ऊपर जाने की कोशिश करेगा। फिलहाल में तो आर एस I अभी नीचे है, बट जैसे सिक्सटी के ऊपर जाता है हम और ज़्यादा बुलिश मार्केट के ऊपर हो सकते हैं। बियरिशनेस तभी होगी जब वापस प्राइसेस करीबन करीबन fifty two thousand six hundred के नीचे आ जाते हैं, देन आप बियरिश हो सकते हैं। इसके ऊपर जब तक मार्केट ट्रेड हो रहा है आप कहीं ना कहीं बुलिश मोमेंटम की तरफ देख सकते हैं। सीएमई के चार्ट की बात अगर करी जाए तो यहाँ पर भी ये चैनल बन रहा है, जो मैंने ऑलरेडी कल बताया था कि ये चैनल जब भी ब्रेक होता है हम लोगों के लिए एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है और प्राइसेस कहीं ना कहीं सिक्सटी थाउजेंड को टेस्ट फिर से कर सकते हैं। मिड में आपको और भी आ, कह सकते हैं टारगेट्स मिल जाएंगे, तो उन पे आप फोकस यहाँ पे कर पाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों अगर यहाँ पे बात करते हैं तो ये है डोमिनेंस, एंड डोमिनेंस स्टिल इस लेवल के अंदर अभी भी होवर कर रही है, जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली टिकी है। कल यहाँ पे सेल ऑफ हमें डेफिनेटली देखने को मिला था, बट जिस तरह मैंने आपको ये बताया था कि ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर यहाँ से भी बाउंस मिलता है तो वापस से कहीं ना कहीं प्राइसेस सिक्सटी वन पॉइंट सेवन पे जा सकती हैं। बट डोमिनेंस प्योरली साइडवेज में है, तो आप कह सकते हैं कि अल्ट की पार्टी अभी भी स्टिल ऑन है। और यहीं पे अगर अल्ट कॉइन की डोमिनेंस देखें तो अल्ट कॉइन की डोमिनेंस में कल से ज़्यादा बदलाव नहीं हुए, बट कहीं ना कहीं अल्ट कॉइन पे भी थोड़े से साइडवेज में यहाँ पे चल रहे हैं। और वैसे भी आ, कह सकते हैं कि वीकली क्लोजिंग आने वाली है और मंथली क्लोजिंग आने वाली है इसके बाद में, जिसमें कि अब कुछ ही दिन का टाइम यहाँ पे बचा है, तो वो और ज़्यादा हमें देखना होगा कि क्या मार्केट दिखाता है। बट अभी अगर शॉर्ट टर्म की भी बात करें तो कहीं ना कहीं जो मार्केट है वो बुलिश ही दिख रहा है, और जब तक जो मैंने आपको लेवल्स बताए वो ब्रेक यहाँ पे नहीं हो जाते। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों इथेरियम, जिसका जो ब्रॉडगेज पैटर्न था वो फाइनली ब्रेक हो चुका है। एंड इसके ब्रेक होने के बाद अब ये ज़रूरी है कि जो इथेरियम है वो कम से कम इस लेवल लगभग लगभग 1640 डॉलर के ऊपर आके टिके, क्योंकि अगर इस लेवल पे मार्केट टिकता है तो फिर से हमें यहाँ पे एक शोल्डर, एक हेड और एक शोल्डर बनता हुआ मिल जाएगा। और इस शोल्डर की नेकलाइन के बाद से अगर इथेरियम यहाँ पे ब्रेक कर जाता है तो आप ये चीज़ एज्यूम कर सकते हो कि लगभग लगभग इथेरियम 1935 डॉलर तक वापस से अपनी जो रेंज है उसको यहाँ पे कर सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर इथेरियम यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉप ले भी रहा है तो इस रेंज या इसके आसपास की रेंज में कहीं ना कहीं रुके और उसके बाद से यहाँ पे एक सपोर्ट बना के मार्केट ऊपर की तरफ बिहेव करे, क्योंकि ये जो फॉलिंग वेज है या फिर आप कह सकते हैं कि डिसेंडिंग ब्रॉडगेज पैटर्न है, ये एक बुलिश पैटर्न होता है जो कि ब्रेकआउट के बाद से अपनी हाइट को टेस्ट करता है, जो कि लगभग लगभग नाइनटीन हंड्रेड डॉलर को हमें देखने को मिल जाती है। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा कंफर्मेशन चाहिए और वो कंफर्मेशन हमें मे बी कल तक मिल सकता है, जिसके बाद हम लोग ट्रेड के अंदर जा सकते हैं। अगर यहाँ पे बात करते हैं ई एम ए रिबन के बारे में तो E M A ribbon still resistance बना है 1720 के ऊपर, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसका टूटना, क्योंकि टूटेगा तो ही जो प्राइसेस हैं वो ऊपर की तरफ यहाँ पे जा सकते हैं, नहीं तो जो प्राइसेस हम स्टिल रिजेक्शन लेंगे और प्राइसेस को और ज़्यादा नीचे की तरफ पुश यहाँ पे करेंगे। इंडिकेटर्स में भी नॉर्मल चीज़ें मिल रही हैं, आर एस I sixty के ऊपर नहीं है एंड मैकडी में भी हल्का सा बाइंग प्रेशर कम हुआ है, सेलिंग प्रेशर नहीं है बट बाइंग प्रेशर कम हुआ है। तो देखते हैं कि इसमें और ज़्यादा बाइंग प्रेशर मिलता है या फिर प्राइसेस को ज़्यादा नीचे पुश करने के बाद वापस से अप साइड में मोमेंटम यहाँ पे दे पाता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की अगर बात करें तो यह है दोस्तों लाइट कॉइन, जिसमें अभी तो कुछ ज़्यादा खास चीज़ें नहीं है और कल वाला जो हमारा लेवल था अभी प्राइसेस वहीं पे रुके हैं लगभग 183 182 डॉलर के आसपास में। इसलिए थोड़ा सा सेल ऑफ है, तो मेरे को यहाँ पे वेट रहेगा कि या तो प्राइसेस यहाँ पे एक डबल बॉटम इस तरीके का फॉर्म कर दें या फिर कैसे भी करके मार्केट यहाँ पे कोई बुलिश डाइवर्जेंस हमें क्रिएट करवा दे, तो उसके बाद से हम लोग एक लॉन्ग के ट्रेड को देख सकते हैं। क्योंकि अगर आप इसको यहाँ से कंसिडर करते हैं इस पोजिशन से, तो यहाँ पर आपका ये भी एक ब्रॉडगेज पैटर्न ही बन रहा है, जिसके अकॉर्डिंग अगर मार्केट थोड़ा नीचे आके टेस्ट करता भी है तो मार्केट लगभग 186 को ब्रेक यहाँ पे करना होगा। एंड इंडिकेटर्स तो नॉर्मल अभी हमें देखने को जिस तरह मिल रहे हैं वो ही हैं। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों चेन लिंक, जिसका भी यहाँ पे कह सकते हैं जो डाउन चैनल था वो ब्रेक हुआ है, लेकिन ब्रेक होने के बाद से वापस प्राइसेस नीचे आ रहे हैं। तो जब तक प्राइसेस इस लेवल को होल्ड करते हैं या फिर इस लेवल के अप पर रहते हैं 25.8 से लेकर लगभग 25.4 डॉलर तक, देन प्राइसेस जो है वो स्टिल यहाँ पे सही रह सकते हैं और प्राइसेस में हम लोग एक वापस से उछाल देख सकते हैं। अगर प्राइसेस वापस और ज़्यादा नीचे गिरते हैं, लगभग हम मान के चल सकते हैं 25.3 डॉलर के, जिसमें कि आप इस लेवल को थोड़ा ऑब्जर्व कर सकते हो, देन फिर प्राइसेस जो है वो और ज़्यादा नीचे गिर सकते हैं, जो 22.9 डॉलर तक यहाँ पर आ सकते हैं। नेक्स्ट कॉइन की दोस्तों अगर बात की जाए तो ये है दोस्तों BNB coin and BNB का जो कह सकते हैं फॉलिंग चैनल था वो स्टिल अभी भी यहाँ पे बरकरार है और बुलिश हमें देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे जिस तरीके से इसका जो गैप है अगर हम इसको भी नापें तो लगभग लगभग यहाँ से जैसे हमें ब्रेकआउट मिलेगा लगभग 265 डॉलर से प्राइसेस कहीं ना कहीं हिट कर सकते हैं आराम से 300 डॉलर को। हालांकि बीएनबी पे हम अभी तक पूरी तरीके से बेयरिश नहीं हुए, जिसके लिए हम लोगों को जो लेवल चाहिए वो लगभग 194 डॉलर का है और बीएनबी अगर इसके ऊपर ट्रेड करता है तो कहीं ना कहीं बीएनबी स्टिल अभी भी बुलिशनेस की तरफ रहने वाला है। और इसके हिसाब से जो हमने हाइट नापी थी वो लगभग इसके बराबर ही आ रही है, जो कि चैनल की हाइट है। अगर चैनल की भी हाइट को देखें तो लगभग 300 डॉलर हमें देखने को पे मिल जाती है। बट अगर मार्केट इसके ऊपर जाता है तो मार्केट कहीं ना कहीं इस पोजीशन पे एक राउंड शेप बनाने की कोशिश करेगा, जिसके बाद मार्केट वापस से 350 को हिट यहाँ पे कर सकता है। बट पहले वेट करते हैं ब्रेक होने का, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई भी रिजेक्शन दोबारा मिलता है देन प्राइसेस वापस करेक्शन ले सकते हैं अराउंड 240 से 250 डॉलर के मिड तक। इंडिकेटर्स की बात करें तो इंडिकेटर इसमें हमें बुलिश देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अच्छा आ, कह सकते हैं मैकडी के बारे में आरएसआई भी ठीक सा है, लेकिन 60 के ऊपर आता है तो हमें ज़्यादा कंफर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों एक्सआरपी, जो कि अपने लेवल तक नहीं पहुंच पाए। स्टिल मार्केट के अंदर थोड़ा सा सेलिंग हमें देखने को मिल रहा है। ये सेलिंग लगभग कंटिन्यू हो सकता है 0.52 से लेकर 0.51300 के आसपास तक, और अगर यहाँ तक आता है तो हम थोड़ा सा लॉन्ग पोजीशन देखेंगे। बट जिनको भी एक अच्छा सा ट्रेड करना है एक्सआरपी में तो मैं यही कहूँगा कि आप एक्सआरपी को ब्रेक करें तो 0.6500 का लेवल, क्योंकि ये लेवल जब ब्रेक होगा तभी मार्केट आपका 1.1 डॉलर को टेस्ट करने जा सकता है। उससे पहले चांसेस थोड़े कम रहेंगे, क्योंकि स्टिल इसका एंड पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है लगभग 12 अप्रैल को, तो आप ये कह सकते हैं कि लगभग 4-5 अप्रैल या फिर इसके आसपास इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है और मंथली क्लोजिंग के बाद ही मिलेगा।
ज़्यादा बेटर रहेगा ताकि मार्केट जो है उसको पूरा मंथ मिल सके प्राइस के मोमेंटम के लिए। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों नियो, जिसका फिर से जो प्राइसेस हैं वो थोड़े से नीचे आ चुके हैं। कल हमने बात करी थी कि ये वाला एक ब्रॉडगेज पैटर्न है इस पोजीशन पे जहाँ पे कि प्राइसेस ऊपर गए थे, बट स्टिल जो येलो वाली लाइन है वो थोड़ी इंपॉर्टेंट है जहाँ से प्राइस वापस से रिजेक्ट हमें देखने को मिल रहा है। तो अभी इसको हम लोग इसी तरह रहने देते हैं। अभी के लिए आप यही कह सकते हैं कि अगर प्राइसेस वापस क्लाइंब कर पाते हैं अराउंड 42.6 डॉलर, देन फिर हम लोग लॉन्ग के ट्रेड को देख सकते हैं अराउंड 48.4 डॉलर तक। बट अगर नहीं करते तो इस जैसे हमने लाइट कॉइन में बात करी थी कि प्राइसेस कहीं ना कहीं यहाँ पर नीचे आ सकते हैं और ये नीचे आके एक डबल बॉटम को क्रिएट यहाँ पे कर सकते हैं। तो जो भी करेक्शन मिलता है उसके बाद ही अब हमें पता पड़ेगा कि एंट्री जो है वो हमारे लिए कहाँ पे ज़्यादा बेटर होती है। या तो इसका जो करेक्शन है वो नीचे की तरफ मिल जाए या फिर जो प्राइसेस है वो ऊपर जाके ट्रेड यहाँ पे करने लगे, ताकि ये जो येलो वाला चैनल है इस पर हम लोग फोकस कर पाएँ और इसके अकॉर्डिंग फिर जो टारगेट है उसको हम 51 डॉलर तक मैक्सिमम साइट यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों डॉट कॉइन, जो कि फाइनली नीचे गिरा था, ऊपर आने की वापस कोशिश कर रहा है, बट स्टिल जो मार्केट है वो अच्छा खासा एक रेजिस्ट हो रहा है इस पॉइंट के ऊपर। तो प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि प्राइस अगर इसके ऊपर आके ट्रेड करता है जो कि 33.8 से 34 डॉलर के बीच में होगा, देन प्राइसेस में आप शूटअप देख सकते हैं। अगर इसके ऊपर ये ट्रेड नहीं करता है तो ये प्योरली एक रिजेक्शन होगा जहाँ पे कि प्राइसेस वापस कहीं ना कहीं 28 डॉलर को टेस्ट यहाँ पे कर सकते हैं। क्योंकि अगर लास्ट टाइम की सबसे बात करें तो यहाँ पे मार्केट ऑलरेडी इसको ब्रेक कर चुका है, आप इस वाली पोजीशन पे देख सकते हैं। और इसकी अगर हम टोटल हाइट के हिसाब से बात करते हैं तो ये हाइट बहुत ज़्यादा नीचे की तरफ आ रही है, जो लगभग लगभग ट्वेंटी डॉलर तक डॉट को नीचे खींच सकती है। लेकिन स्टिल अभी भी हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी है, अगर मार्केट इसके ऊपर आके ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है देन ये चीज़ थोड़ी सी कंफर्टेबल हो जाएगी और ये पता रहेगा कि हाँ जो मार्केट है वो जैसे फेक आउट करके गया है और यहाँ पर अब मार्केट वापस अपना अप डायरेक्शन ले रहा है। एंड इसके साथ अगर आप लोग यहाँ पर ट्रेंड लाइन को लगाना चाहें तो ये वाली एक ट्रेंड लाइन है जिसको ब्रेक होने के बाद हमें डबल कंफर्मेशन भी डॉट के अंदर मिल जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों अगर कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों बिटकॉइन कैश। सेम इसमें भी स्ट्रक्चर है जहाँ पे कि ट्रेंड लाइन आपको मिल रही है इस पोजीशन पे और यहाँ पर एक लेवल है, तो इसके ऊपर अगर ब्रेकआउट मिलता है अराउंड 512 का तो हम टारगेट ले सकते हैं शॉर्ट टर्म में 566 का और मिड टर्म में 608 के आसपास का। तो दो लेवल्स पे हम फोकस यहाँ पे कर सकते हैं, नहीं तो स्टिल जो प्राइसेस है अगर वो नहीं इसको ब्रेक कर पाती है तो हम सभी को पता है कि मार्केट क्रैश करेगा और कहीं ना कहीं 470 डॉलर के आसपास तक मार्केट यहाँ पे रिकवरी ले सकता है। अगले दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों बैंड। सिमिलर से अभी सारे ही कॉइन देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं इसको यहाँ से भी थोड़ा एडजस्ट कर दूँ इस पोजीशन से तो आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे एक ब्रॉडगेज पैटर्न बनाए जिसके हिसाब से भी जो रेजिस्टेंस है वो 12.9 यानी कि 13 डॉलर के आसपास है। तो अगर प्राइसेस को ब्रेक करते हैं देन आप 15 डॉलर का टारगेट लेके चल सकते हैं। नहीं ब्रेक करते तो शॉर्ट में 11.7 और एक 10.5 के आसपास तक का हम लोग कह सकते हैं कि जो टारगेट है उसको लेके यहाँ पे चल सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों हमारा लास्ट कॉइन आडा, एंड आडा फाइनली ब्रेक हो गया। जैसे कल बताया था कि आडा इस बॉक्स में वापस आएगा, ये फाइनली आ चुका है। अब यहाँ पे बस हमें वेट है थोड़ा सा बुलिश कैंडल्स का, अगर कुछ भी हमें बुलिश कैंडल या बुलिश सिम्टम्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं, या फिर इवन दैट हम फोर आवर से वन आवर की तरफ अगर आते हैं तो कहीं ना कहीं जो आडा है वो यहाँ पे एक फॉलिंग वेज को फॉर्म कर रहा है और ये वाला फॉलिंग वेज जैसे यहाँ पे ब्रेक करता है, कम से कम आडा अपनी हाइट जो कि 1.29 उसको टेस्ट करेगा और इसकी जो प्रीवियस हाइट है वो है 1.3 एंड लास्ट टारगेट होगा 1.49। तो जैसे ही हम लोगों को आडा एटलीस्ट 1.2 डॉलर के ऊपर ब्रेक करता हुआ मिलता है तो 1.3 और ये जो टारगेट्स है इसको हम यहाँ पे ध्यान में रख सकते हैं। तो बस दोस्तों आजकल इतने ही कॉइन्स थे। अब हम चलते सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है स्टॉक टू फ्लो के क्रिएटर जो कि है प्लान बी, जिनके बारे में मैं बहुत बार बताता रहता हूँ, जिनके जो चार्ट्स हैं या फिर हम कह सकते हैं जो डेटा एनालिसिस है उसको मैंने कई बार आपके यहाँ शेयर करा है। और उनके हिसाब से भी यह है कि जो bitcoin का बुल मार्केट है वो जस्ट स्टार्ट हुआ है, क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, बताता हूँ सारी चीज़ें। बट उनका कहना है कि अभी जो bitcoin का बुल मार्केट है उसमें हमें सिर्फ चार महीने हुए हैं और ये bitcoin का बुल मार्केट का एंड नहीं है, ये जस्ट एक स्टार्टिंग है। और इनका जो स्टॉक टू फ्लो मॉडल है वो शायद मे भी आप लोगों से बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, ये वाले तरीके का जो आप यहाँ पे देख सकते हो जिसमें अलग अलग कलर्स हैं और अलग अलग एक स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिलता है। लेकिन इसमें जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो है नीचे के वाइट डॉट्स। आप देख सकते हो जो पहली साइकिल थी इसमें जब वाइट डॉट्स यहाँ पे बनना स्टार्ट हुए थे तो लगभग नौ डॉट बने थे। इसका मतलब था कि नौ महीने लगे थे bitcoin को अपना नया ऑल टाइम हाई स्टैब्लिश करने में। सेकंड वाली जो बुल साइकिल फिर से स्टार्ट हुई थी, हालांकि ये वाली जो बुल साइकिल है इसको एकदम बॉटम से नहीं लेते, इसको तब से लेते हैं जब हाल्विंग होती है। तो ये जो एकदम स्ट्रेट लाइंस आपको दिख रही है ये एक्चुअल में हाल्विंग की लाइन है। तो हाल्विंग के बाद से कितने महीने लगते हैं उसके हिसाब से यहाँ पे काउंट करा जाता है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो अगली साइकिल में लगभग लगभग इनको आ, कह सकते हैं कि ग्यारह महीने के आसपास का टाइम, सॉरी नौ महीने के आसपास का टाइम लगा था और दो हज़ार सत्रह वाली के आसपास में ग्यारह महीने का टाइम लगा था bitcoin के नए ऑल टाइम हाई को बनाने में। लेकिन अगर हम अभी की साइकिल की बात करें तो अभी की साइकिल में लगभग सिर्फ चार डॉट्स आएंगे, जैसे कि बताया कि सिर्फ चार महीने हुए। तो bitcoin का जो बुल साइकिल है वो जस्ट अभी स्टार्ट हुई है, आप हाल्विंग के बाद से कह सकते हैं। एंड एक्सपेक्टेड यही रहेगा कि bitcoin की साइकिल अगले पाँच से छः महीने के अंदर टॉप आउट यहाँ पे हो जाएगी। लेकिन ये सिक्सटी थाउजेंड पे भी bitcoin है जो कि चार है और अभी भी यहाँ पे कम से कम कम से कम अगर हम चार में और देखें तो पाँच महीने का टाइम बाकी, और चार महीने में अगर कोई प्राइजेस आप काउंट कर सकते हैं कि दस हज़ार से साठ हज़ार हो सकती है तो आने वाले टाइम में उसका प्राइस यहाँ पे कितना जा सकता है। एंड अगर इस मॉडल के अकॉर्डिंग बात करें S to F X model के, तो bitcoin का प्राइस करीबन करीबन टू एट एट एक एवरेज प्राइस होना चाहिए, यानी कि two lakh eighty eight thousand एक एवरेज प्राइस आना चाहिए जहाँ पे कि bitcoin यहाँ पे जा सकता है। वहीं पर हम लोग बात करते हैं एक और न्यूज़ के बारे में जो कि हमारे आज के लास्ट न्यूज़ है। तो ये बेसिकली आ रही है ब्लूमबर्ग की तरफ से, और ब्लूमबर्ग के यहाँ पे जो कह सकते हैं एक सीनियर कमोडिटी स्ट्रेटेजिस्ट है जिनका नाम है एम सी ग्लोन, तो उन्होंने बेसिकली प्रेडिक्ट करा है कि कहीं ना कहीं bitcoin four lakh dollar test करेगा 2021 में। और ये कोई नई चीज़ नहीं है कि ब्लूमबर्ग प्रेडिक्ट करा है, इससे पहले सिटी बैंक आप सभी को पता होगा उन्होंने भी यहाँ पे प्रेडिक्ट करा था कि जो bitcoin है वो कहीं ना कहीं थ्री लाख एटीन थाउजेंड को यहाँ पे टेस्ट कर सकता है, जिनका जो चार्ट है वो कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि प्रीवियस साइकिल है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अगर कैलकुलेशन करा जाए, क्योंकि टी ए क्या होता है, टी ए का सिंपल सा मतलब है जो पहले हो चुका है उसकी होने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पे बनती है। वैसे अगर हम लोग बात करते हैं ब्लूमबर्ग के बारे में तो ब्लूमबर्ग का चार्ट मुझे और ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आप इस चार्ट को देखते हैं थोड़ा सा डीपली तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन्स या फिर आपके साथ चैनल्स को ड्रॉ करा गया है, जिसके हिसाब से जो पहली साइकिल थी उसका टॉप और उसका बॉटम पकड़ के यहाँ पे सारी चीज़ें लगाई गई हैं। तो इस बार के जो बॉटम था वो ऑलरेडी यहाँ पे इन हुआ है। पिछली बार के दो बार टॉप अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं वो चैनल्स के ऊपर हुआ है। और इस बार का जो चैनल की येलो लाइन अगर हम देखें, येलो ग्रीन जो भी कहते हैं, तो ये करीबन करीबन आपका पॉइंट फोर के आसपास यहाँ पे जा रही है, क्योंकि स्टिल अभी भी पाँच महीने का टाइम बाकी है, जैसे मैंने बताया कि पाँच से छः महीने लगभग अभी साइकिल को एंड होने में लगने वाले हैं। तो ये करीबन करीबन पॉइंट फोर यानी कि फोर लाख डॉलर जो कि वन मिलियन का पॉइंट फोर यहाँ पे डिनोट करा गया है, उस तक यहाँ पे जा सकता है। हालांकि उन्होंने ये तो नहीं पता है कि इस एनालिसिस को कैसे करा है या फिर क्या करा है, बट हाँ, एक अगर ऑन एवरेज चीज़ें देखी जाए तो कहीं ना कहीं हमें एक चीज़ समझ आती है कि bitcoin का प्राइस इस बार नहीं रुकेगा सिक्सटी सेवेंटी एट्टी थाउजेंड पे, वो कहीं ना कहीं आगे की तरफ जाएगा। और ऑलरेडी मेरा खुद का जो प्राइस प्रेडिक्शन था, जो मैंने एनालिसिस करी थी, उसके अकॉर्डिंग करीबन करीबन ढाई लाख डॉलर एक एवरेज प्राइस है, या कह सकते हो कि मेरी प्रिडिक्शन है जिसको कि मैं लेके यहाँ पे चल रहा हूँ, जहाँ तक bitcoin पॉसिबल है कि टेस्ट कर सकता है। और अगर इनकी प्रिडिक्शन भी सही होती है तो कहीं ना कहीं bitcoin आने वाले इस साइकिल के अंदर अगले पाँच महीने के अंदर तीन लाख डॉलर या उससे ऊपर भी जाता हुआ मिल सकता है। बट देखो, ये सारी प्रिडिक्शंस होती हैं, सारी एनालिसिस है अपने अपने हिसाब से, आप अपनी एनालिसिस करो, उसके हिसाब से चलो और उस पर ही बिलीव करो, क्योंकि दूसरे के एनालिसिस पे बिलीव करोगे तो दिक्कत होगी, क्योंकि सामने वाले ने कैसे एनालिसिस करी है आपको नहीं पता, आपकी रिस्क कैपेसिटी, आपकी रिस्क एपेटाइट सब आप ही जानते हो। तो इन सभी चीज़ों को देखना अच्छी बात है, इनके एनालिसिस को समझना अच्छी बात है, इस एनालिसिस से अपनी एनालिसिस को मिलाना अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पे आप अपनी तरफ से एनालिसिस करो कि आपको इसके Fundamentals और टेक्निकल्स दोनों पर्सपेक्टिव को देख के क्या लगता है कि इसका प्राइस कितना यहाँ पे हो सकता है। और बाकी तो फिर चार्ट्स आपको धीरे धीरे राउंड अप हो ही रहे हैं और चार्ट्स आपको बता ही देंगे कि आखिरकार प्राइसेस किस टाइम पे कितने यहाँ पे जा रहे हैं। सो I hope दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करिएगा। चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साइड में दी गई नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक करें ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.